आप लोग देख रहे हैं कि यूक्रेन और रूस में लंबे समय से युद्ध चल रहा है और आप लोग अपनी स्क्रीन पर पृथ्वी भी देख रहे होंगे और इसमें आप देखेंगे कि आपका यूक्रेन ए है, ए आप देखें रूस है, ए हमारा प्यारा भारत है। तो यूक्रेन ने रूस पर phosphorus bomb का उपयोग करने की बात की है, आरोप लगाया है। तो आप सबके दिमाग में ये सवाल आता ही है कि ये phosphorus bomb होता क्या है। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। phosphorus bomb क्या होता है? तो phosphorus मोम जैसा एक अधातु पदार्थ होता है और जिसमें से लहसुन जैसी गंध आती है। अब आप देखिए, हो सकता है वनडे एग्जाम में प्रीलिम्स में पूछ लिया जाए कि phosphorus से कैसी गंध आती है या लहसुन जैसी गंध किससे आती है, किस पदार्थ से आती है, तो phosphorus. और वैसे तो ये रंगहीन होता है, लेकिन कई बार यह हल्का पीला जैसा दिखाई देता है। काफी प्रतिक्रियाशील होने के कारण जैसे ही यह ऑक्सीजन के संपर्क में आता है यह जलने लगता है, O2 के संपर्क में आता है यह जलने लगता है। अब चूंकि हवा में ही ऑक्सीजन होता है, इसलिए हवा के संपर्क में आने पर यह आग पकड़ लेता है और नम हवा में लगभग 30 डिग्री सेल्सियस पर एक खुद ब खुद जल उठता है। यही कारण है कि इसे पानी में डुबोकर रखा जाता है कि आग ना पड़े। मानव के लिए phosphorus बहुत बेहद ही खतरनाक होता है, क्योंकि ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर यह तेजी से जलता है और इसलिए यहाँ जहां जलता है वहां का ऑक्सीजन सोख लेता है। और आप सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन का क्या महत्व है आपकी जिंदगी में। जब ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो काम तमाम भी हो जाएगा। International committee of the red cross के मुताबिक अगर किसी खुली जगह पर phosphorus bomb का इस्तेमाल किया जाए तो ये कई किलोमीटर की दूरी तक फैल सकता है और ये उस वक्त तक जलता रहता है जब तक कि ये खत्म नहीं होता है या फिर वहां से ऑक्सीजन गैस खत्म नहीं हो जाती। और जिस जगह या इलाके में इसका इस्तेमाल किया जाता है उस इलाके में ऑक्सीजन की काफ़ी कमी हो जाती है और ये धुएं के गुब्बार की तरह फैल तरह फैल जाता है और इसके कण मानव शरीर को अंदरूनी तौर पर काफ़ी नुकसान भी पहुंचाते हैं और इसके संपर्क में आने पर तेजी से जलन महसूस होती है और इससे मौत तक हो जाती है और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो घुटन भी होगी और मौत हो जाएगी। युद्ध में दुश्मन के खिलाफ धुएं का कवर बनाने के लिए इसका काफी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन रिहायशी इलाकों में इसका इस्तेमाल प्रतिबंधित प्रतिबंधित है और सफेद phosphorus का इस्तेमाल प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध दोनों में बड़े पैमाने पर भी किया गया था। इसके अलावा सफेद phosphorus बम का इस्तेमाल इराक युद्ध में अमेरिकी सेना ने खूब किया था इसका उपयोग। और इस बम को काफी खतरनाक श्रेणी में भी रखा गया है। और इसी कारण आप देखें 1977 में जो स्विट्जरलैंड के जेनेवा में हुए कन्वेंशन में श्वेत phosphorus के इस्तेमाल पर प्रतिबंध भी लगा दिया था। हालांकि जंग में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में क्रिमिनल हथियार के इस्तेमाल को लेकर एक कानून बना और इसमें तय किया गया था कि अगर इस बम का इस्तेमाल रिहायशी इलाकों में किया गया तो व्हाइट white phosphorus को रासायनिक हथियार माना जाएगा, हथियार माना जाएगा और इस कानून पर रूस ने भी हस्ताक्षर किए हैं। लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है, आजकल देश उन्हें मान कहाँ रहे हैं? कोई देश कहाँ मानता है? चाइना कहाँ मानता है? रूस कहाँ मानता है? अमेरिका कहाँ मानता है? तो वही हाल है। लेकिन इस बम, इस phosphorus के बम के बारे में जरूर एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा।